Hello all my dear students of CA final, I hope you all are doing good. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आप लोग की पढ़ाई भी बहुत ही अच्छे से चल रही होगी। तो ये आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट एक स्ट्रैटेजी लेकर आया हूं कि जो दोनों ग्रुप दे रहे हैं उन लोगों के लिए डायरेक्ट टैक्स वो लोग कैसे रिवाइज करेंगे, ठीक है। अब जो देखो सिंगल ग्रुप दे रहे हैं उनको को कोई दिक्कत ही नहीं है भाई, पहला पेपर ही डायरेक्ट टैक्स से बुक लेके बैठ जाएंगे एक हफ्ते पहले से, ठीक है, उनको कोई टेंशन वाली बात नहीं है। टेंशन उन लोगों के लिए जो दोनों ग्रुप देते हैं, पर चिंता मत करो, अगर प्रॉपर प्लानिंग से करोगे तो आप लोगों के लिए भी टेंशन नहीं है। क्या टेंशन वाली बात है, कोई बड़ी बात नहीं है सब, ठीक है। सबसे पहले आप लोगों को अपने आप पे भरोसा रखना है, ठीक है। देखो जो भी CA FINAL का एग्जाम दे रहा है ना, उसको अपने आप पे सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना बहुत जरूरी है। ये भरोसा रखना जरूरी है कि I will pass this exam with an exemption. सिर्फ पास नहीं होऊंगा, मैं एग्जेम्पशन के साथ पास होऊंगा। और जब आप आगे जाकर आप आज अपने आप को ये प्रॉमिस करो कि I will pass this exam with exemption, जितनी भी पढ़ाई हुई है, अगर आपकी 60% पढ़ाई हुई है, 70% पढ़ाई हुई है, 80% पढ़ाई हुई है, 100%, कितना परसेंट पढ़ाई करते हो उससे वो मैटर नहीं करता है। आप 100% पढ़ाई करते हो, ढंग से नहीं करते हो तो आप फेल हो जाओगे। आप 70% भी पढ़ाई अगर ढंग से किया है आपने तो आप पास हो सकते हो, एग्जेम्पशन के साथ पास हो सकते हो, ये मेरी गारंटी है आपको, ठीक है। क्योंकि सीए के अंदर आप कितना पढ़ाई करते हो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, कैसे पढ़ाई करते हो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और सबसे पहले सीए के अंदर आपको एक सेल्फ बिलीफ होनी चाहिए कि भाई मैं अपना एग्जाम क्लियर करूंगा, दुनिया फेल होती होगी, मुझे उससे क्या करना है, मैं क्या दुनिया के जैसा हूं? बिल्कुल नहीं, मैं दुनिया से अलग हूं भाई। दुनिया से अलग ही बनना है ना लाइफ में हमको, हम जो दुनिया कर रही है वो थोड़ी करना है, तभी तो लाइफ में कुछ अचीव करेंगे हम। एक लाइफ दी भगवान ने हमको, कुछ अचीव करना है लाइफ में, ठीक है। देयरफॉर सबसे पहले आप सब लोग अपने आप को प्रॉमिस करो कि भाई मैं तो इस अटेम्प्ट में, पहले अटेम्प्ट में पास होऊंगा, इस और अगर ये पहला अटेम्प्ट नहीं है आपका अनफॉर्चुनेटली, तो इस अटेम्प्ट में पास होऊंगा ही मैं या होऊंगी ही मैं विद एन एग्जेम्पशन। नीचे कमेंट करके बताओ मुझे कितने लोग को भरोसा है अपने आप पे कि इस बार मैं 100%, आपको नीचे कमेंट करना है कि I will pass this exam with an exemption, और आप जरूर होंगे, आप अपने पर ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, आप जरूर पास होंगे। नीचे कमेंट कीजिए, 2 महीने बाद जब रिजल्ट आएगा पीछे आना, उस कमेंट को देखना, जीवन में बहुत कॉन्फिडेंस मिलेगा, जीवन में बहुत भरोसा मिलेगा। बोलोगे जीवन में एक मैंने बहुत बड़ा काम किया है कि मैंने अपने आप पे भरोसा किया, मैंने अपने आप को वादा किया और वो वादा मैंने पूरा किया। ये छोटे छोटे गोल्स जो होते हैं लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। So coming back to the discussion, I want all of you, मैं देखना चाहता हूं कितने लोगों को कॉन्फिडेंस है लाइफ में कि I will, जितने लोग, हजारों लोग वीडियो देखते हैं, मैं देखना चाहता हूं कितने हजार कमेंट आते हैं आज कि I will pass this exam with an exemption. मैं पर्सनली आप सब लोगों को रिप्लाई करूंगा, मैं पर्सनली आप सब लोगों को मोटिवेट करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। Now coming back to the discussion, sir हमारे पास एग्जाम के दिन बहुत ज्यादा समय नहीं है क्योंकि हम दोनों ग्रुप दे रहे हैं। सर एक ग्रुप जो दे रहा है उनकी स्ट्रेटेजी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है, उनके लिए मैंने 6 डे का प्लान बनाया है कि 6 दिन के अंदर वो लोग डायरेक्ट टैक्स कैसे पढ़ेंगे। अगर आप दोनों ग्रुप दे रहे हो शिद्दत से, इज्जत से, ईमानदारी से, तो फिर आप वो बिल्कुल मत देखना, आप सिर्फ ये वीडियो देखो, इसमें मैंने आप लोगों के लिए प्लान बनाया।
देखो आपको थोड़ा सा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा इसमें। कैसे sacrifice sir? Sir two and half day का प्लान बना रहे हो आप, कैसे सर? एग्जाम तो एक दिन पहले, एक ही दिन की छुट्टी है, नहीं, आपको थोड़ा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा ऑडिट में। देखो ऑडिट में आपको चार दिन की, तीन दिन की छुट्टी है ना, तो ऑडिट आप तीन दिन क्या पढ़ोगे इतना, ठीक है, आप दो दिन ऑडिट पढ़ो, ठीक है, और आप डेढ़ दिन, आपको चार तारीख को आपका एएफएम का पेपर खत्म होगा, ठीक है, जो आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पेपर है वो खत्म हो जाएगा। और डीटी का पेपर कभी है आपका? डीटी का पेपर मेरे हिसाब से आपका दस तारीख को है, ठीक है, उसके बाद आठ तारीख को आपका ऑडिट का पेपर है, यस और नो। तो आप चार तारीख को एएफएम खत्म होने के बाद चार तारीख का दिन है, शाम का समय है, पांच तारीख पूरा है, छह तारीख पूरा है, सात तारीख पूरा है, और आठ तारीख का सुबह भी। अभी इतना ऑडिट तो पढ़ोगे नहीं ना आप ऑब्वियसली, ठीक है, इतना पढ़ना है तो फिर आपके लिए स्ट्रेटेजी बिल्कुल काम नहीं आएगी, फिर आप अपने हिसाब से दूसरा बनाए, मैं तीसरा नहीं बना सकता हूं, ठीक है। मेरे हिसाब से आपको चार तारीख को शाम में जब एएफएम का पेपर देकर आओगे तो आपको डीटी पढ़ना चाहिए, पांच तारीख भी डीटी पढ़ना चाहिए, और छह और सात तारीख को आप ऑडिट पढ़िए, ठीक है, और आठ तारीख को ऑडिट पढ़िए, सुबह पेपर दीजिए। तो ऑडिट के लिए मैं आपको दो पूरे दिन दे रहा हूं और आठ तारीख का एग्जाम का भी सुबह का समय है, लगभग पांच छह घंटे वो दे रहा हूं। उतना समय मेरे हिसाब से ऑडिट के लिए काफी है। ऐसा सोचो ना, अगर ऑडिट के लिए भी छुट्टी नहीं मिलती तो डेढ़ दिन में खत्म करना पड़ता ना, तो अभी तो आपके पास ढाई दिन है ना, तो ऑडिट काफी है मेरे हिसाब से ढाई दिन आपके लिए, ठीक है। क्योंकि डीटी एक ऐसा पेपर है ना जो फंसेगा। क्यों फंसेगा मैं आपको बताता हूं। देखो, क्योंकि एफआर तो पहला पेपर है, आपने पढ़ लिया, बहुत समय दिया आपने एफआर के लिए। एसएफएम इतना कॉम्प्लिकेटेड पेपर नहीं है, ठीक है, वो भी आप पढ़ लोगे। ऑडिट में आपके पास चार तीन दिन की छुट्टी है। डीटी एक पेपर है जिसमें आपको छुट्टी नहीं है। देखो आईडीटी में भी आगे जाकर आपके पास तीन दिन की छुट्टी है, तो डीटी को आपको थोड़ा सा समय देना पड़ेगा कहीं दूसरे जगह से निकाल के। वो एक ही ऑप्शन है, ऑडिट से आपको दो एक दिन निकालना है, one and half day audit से निकालकर डीटी को दे दो, बस वो उस हिसाब से पूरी स्ट्रेटेजी बनी है। अगर आपको ये स्ट्रेटेजी हजम होती है तो वीडियो आगे देखो, अगर नहीं हजम होती है तो आप अपने हिसाब से अपना बेटर प्लान बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। सबसे पहले don't study audit on fourth, DT is a competitive paper, give one point five days to DT. अब चार तारीख को आप आओ, सबसे पहले एएफएम के पेपर के बाद क्या उठाओगे आप? सबसे पहले शाम में आ जाओ, पांच बजे आपका एग्जाम खत्म होता है, साढ़े पांच छह बजे तक घर पहुंच जाओ, साढ़े छह से लेकर रात के बारह बजे तक इंक्लूडिंग आपका जो हाफ आवर का डिनर विनर ले लेना, तो आपके पास लगभग पांच घंटे का टाइम है। उस पांच घंटे में आप पीजीबीपी खत्म कर दो। सर पीजीबीपी क्यों उठा रहे हो आप? पीजीबीपी एक ऐसा टॉपिक है जो इजी टॉपिक है, जो आप पांच तारीख को पढ़ोगे, चार तारीख को पढ़ोगे तो चांसेस हाई है कि आप दस तारीख को उसको रिटेन रखोगे। अगर आप आज एनआर टैक्सेशन पढ़ लोगे ना, या अगर आज आप ट्रांसफर प्राइसिंग पढ़ लोगे ना, या अगर आज आप क्या पढ़ लोगे, असेसमेंट प्रोसीजर पढ़ लोगे, दस तारीख तक आपको याद नहीं रहेगा, इंपॉसिबल है, ठीक है। पीजीबीपी एक ऐसा टॉपिक है जिसका रिटेंशन लेवल ज्यादा है, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा याद रखने का नहीं है, लॉजिक पे चलता है, क्या अलाउ होगा क्या डिसअलाउ होगा उस पे चलता है, इसीलिए मैंने पीजीबीपी और उससे रिलेटेड टॉपिक्स को आज पढ़ने को आपको कहा है, ठीक है। तो सबसे पहले पीजीबीपी खत्म करो, प्रॉफिट लिंक डिडक्शंस खत्म कर दो, मैट एएमटी खत्म कर दो, ये सब सिंपल टॉपिक्स है। Assessment of various entities, firm, AOP, BOI, cooperative society, electoral trust पे ध्यान देना क्योंकि इलेक्शन का टाइम है तो इलेक्टोरल ट्रस्ट पे क्वेश्चंस आ जाएंगे। और साथ में आपको सर सिर्फ प्रोविजन पढ़ना है कि क्वेश्चन भी करना है? क्वेश्चन भी करना है आपको, अभी करना है, टाइम नहीं मिलेगा बाद में अलग से देखना आप कितना टाइम की किल्लत होने वाली है। देखो अभी साथ में फाइव स्टार क्वेश्चन कर लो आप, सारे मत करो। आ, आपकी क्वेश्चन बैंक है, अगर आपने मेरी क्वेश्चन बैंक खरीदी है तो उसमें आपको सारे क्वेश्चन तीन स्टार कैटेगरी में मिलेंगे, three star, four star, five star. इसीलिए मैंने ये सारे क्वेश्चंस को तीन स्टार कैटेगरी में दिया है ताकि एग्जाम के दिन आप ना पागल हो जाओगे कौन से क्वेश्चन उठाना है कौन से नहीं उठाना है। तो सारे फाइव स्टार क्वेश्चन उठाकर आप एग्जाम के दिन करना है, ज्यादा नहीं करना है, ठीक है। सारे फाइव स्टार क्वेश्चन, हर चैप्टर में फाइव स्टार क्वेश्चन बहुत ज्यादा नहीं है, तीन चार तीन चार क्वेश्चन होंगे, वो आसानी से आप कर सकते हो एग्जाम के एक दिन पहले, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद आप सो जाओ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आज का टारगेट हो गया आपका। अगले दिन सुबह उठना है आपको, बहुत डीटी पढ़ना है। छह तारीख को, पांच तारीख को, पांच मई को बहुत डीटी पढ़ना है, DT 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 पढ़ते रहना, ठीक है। अभी सुबह साढ़े छह से लेकर साढ़े ग्यारह तक आप ट्रांसफर प्राइसिंग खत्म कर दो। ट्रांसफर प्राइसिंग मैंने इसलिए उठाया क्योंकि transfer pricing DT double non resident taxation से आसान टॉपिक है, याद रखना फिर भी पॉसिबल है। एनआर टैक्सेशन आप तीन चार दिन तक याद नहीं रख पाओगे, ट्रांसफर प्राइसिंग के अंदर फिर भी आप याद रख सकते हो, इसलिए मैंने ट्रांसफर प्राइसिंग का टॉपिक अभी उठाया, ठीक है। उसके बाद डीटी डबल इक्वलाइजेशन लेवी सुबह चार घंटे के अंदर खत्म हो जाएगा। डीटी डबल इक्वलाइजेशन लेवी तो छोटे टॉपिक है, वो आधे आधे घंटे में हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद बारह से लेकर साढ़े चार तक आप कैपिटल गेन्स खत्म कर दो, gift, dividend, SEZ, mutual fund, ठीक है। इसके भी सब, सबके फाइव स्टार क्वेश्चंस आपको करना है, ब्रैकेट में लिखा है या नहीं लिखा है उससे फर्क नहीं पड़ता है, फाइव स्टार क्वेश्चंस आपको सबके खत्म करना है, ठीक है। उसके बाद पांच से आठ तक आप चैप्टर सिक्स से खत्म कर दो, बीएफएआर खत्म कर दो, board for advance ruling, Vodafone case law खत्म कर दो, और लेटेस्ट सर्कुलर वाला एक चैप्टर है एंड में, वो खत्म कर देना, ठीक है। उसके बाद सवा आठ से लेकर साढ़े दस तक आप टैक्स रेट्स खत्म कर दो, ऑल्टरनेटिव टैक्स रेजिम खत्म कर दो, मिसलेनियस अमेंडमेंट्स और एसएफटी का एक छोटा टॉपिक है ये खत्म कर दो। इसके बाद आपको क्या करना है, देखो इसके बाद आप अभी कल से तो ऑडिट पढ़ने वाले हो, पांच तारीख को आपका खत्म हो गया डीटी, अभी छह और सात तारीख को ऑडिट पढ़ोगे, आठ तारीख को ऑडिट का एग्जाम दोगे। अभी आप क्या करो बताए, साढ़े दस से लेकर है ना, अभी साढ़े दस बजे आप सो तो नहीं जाओगे ना एग्जाम के दिन, ऑब्वियसली थोड़ा सा कम ही सोओगे एग्जाम के दिन, पांच छह घंटे से ज्यादा तो आपको सोने का समय नहीं मिलने वाला है। आप साढ़े दस से लेकर ढाई साढ़े बारह तक दो घंटे में आप एटलीस्ट इसमें जो क्रिटिकल टॉपिक्स है ना, जो आपने ये डेढ़ दिन में किया है इसमें से और इसमें से जो क्रिटिकल टॉपिक्स है like PGBP, like transfer pricing, ठीक है, क्रिटिकल टॉपिक्स कौन सी हो मैं बताता हूं आपको, एंड में लिखा हूं मैंने कौन कौन से टॉपिक्स आपके क्रिटिकल टॉपिक्स है जो आपको देखना ही पड़ेगा, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो आप उनको रिकैप कर लो, ठीक है। क्यों रिकैप कर लो, रिकैप करने का लॉजिक क्या है, लॉजिक ये है कि अभी आपको इसको पढ़ने का वापस से समय नहीं मिलने वाला है, तो एक बार और अच्छे से देख लो पांच तारीख को शाम में, ताकि दस तारीख तक वो रिटेन रह सके, ठीक है। इस ऑब्जेक्टिव से उसको रिकैप करना है और कोई ऑब्जेक्टिव से नहीं, ताकि एक बार पढ़ा और दो घंटे में एक बार और रिकैप कर लोगे, कुछ नहीं तो रिवीजन वीडियो से रिकैप कर लोगे, तो आपको एग्जाम के दिन उसका रिटेंशन ज्यादा अच्छा होगा, ठीक है। उसके बाद छह सात आठ तारीख को आप ऑडिट पढ़ोगे, एंजॉय स्टडिंग ऑडिट, एंजॉय बोलना तो सही नहीं है, ऑडिट कौन एंजॉय करता है लाइफ के अंदर, ठीक है, लेकिन फिर भी आप एंजॉय करते हो तो बहुत अच्छी बात है। कोई भी चीज एंजॉय करना चाहिए लाइफ में तो वो अच्छे से होती है, नहीं तो अगर एंजॉय नहीं करोगे तो ढंग से हो नहीं पाएगी। उसके बाद आठ तारीख को after audit paper, audit paper आपका खत्म हो गया, अब शाम हो गई है, शाम में अभी आपको बीस्ट मोड में जाना पड़ेगा, जबरदस्त बीस्ट मोड में आपको टर्बो मोड में जाना पड़ेगा डायरेक्ट टैक्स को लेकर। अभी सवा छह से लेकर सवा नौ बजे तक तीन घंटे तक आप आरओआई खत्म कर दो, assessment procedure, appeal, revision, rectification, collection, recovery, search and seizure, वीजर, जो भी है वो छोटे मोटे टॉपिक्स वो सब एक साथ खत्म कर दो फाइव स्टार क्वेश्चंस के साथ। उसके बाद साढ़े नौ बजे से लेकर रात के एक बजे तक अब आपको थोड़ा सा एक्सटेंड करना पड़ेगा, आप दस ग्यारह बारह बजे नहीं सो सकते हो। Penalty, dispute resolution committee, set off, AIF, securitisation trust और बिजनेस ट्रस्ट, उसके बाद आज सोने चले जाओ, पांच छह घंटे तक सो जाओ। अगले दिन आप जिंदगी में सबसे ज्यादा directtax पढ़ने वाले हो। नाइन्थ मई को जितना directtax पढ़ोगे आप, उतना अपने जीवन में कभी जिंदगी में directtax नहीं पढ़ा था, ठीक है। पूरा दिन सुबह से लेकर रात तक आपको directtax पढ़ना है। सुबह छह से लेकर साढ़े आठ बजे तक ढाई घंटे का टाइम दे रहा हूं। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक सुबह सुबह उठा लो, क्योंकि फ्रेश रहेगा माइंड तो फटाफट हो जाएगा। टीडीएस टीसीएस पांच फाइव स्टार क्वेश्चन इसके भी कर लेना, ठीक है। उसके बाद वापस से फ्रेश रहेगा सुबह माइंड तो trust, exit tax, advance tax, updated return कर लो। और उसके बाद वापस से सुबह दोपहर तक तो फ्रेश रहेगा, दोपहर के बाद नींद आती है इंसान को, लेकिन एग्जाम के दिन नींद वींद सब हराम है, वो सब साइड में फेंक दो कचरे के डब्बे में। नॉन रेसिडेंट टैक्सेशन कर लो, पांच स्टार क्वेश्चन। उसके बाद black money law, tax audit report कर लो, ठीक है। और उसके बाद गार, मैट विद इंडिया, एफटीसी और ये छुट्टक मुट्टक टॉपिक्स जो भी है वो कर लो, ठीक है। रात के दस बज चुके हैं सर, सर हो गया सिलेबस, सिलेबस हो गया आपका, टेंशन मत लो, सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। अभी कोई भी टॉपिक छूटा नहीं है आपका, बड़ा टॉपिक भी नहीं छूटा है, छोटा टॉपिक भी नहीं छूटा है, ए कैटेगरी भी नहीं छूटा है, बी कैटेगरी भी नहीं छूटा है, सी कैटेगरी भी नहीं छूटा है, कुछ भी नहीं छूटा है। Everything is covered, everything is covered, don't worry about it, ठीक है। उसके बाद सवा दस से लेकर साढ़े बारह तक रात में आपको ICAI के सारे केस लॉस देखना। देखो बेटा, केस लॉस छोड़ के मत जाना, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे केस लॉस आपको देखना है। अच्छा, जब आपने रिस्पेक्टिव टॉपिक्स पढ़े तो साथ में आपने फाइव स्टार क्वेश्चंस भी किए, फाइव स्टार क्वेश्चंस भी किए, साथ साथ में फाइव स्टार क्वेश्चंस कर लो, सारे करने की जरूरत नहीं है। Now go to sleep, अभी सोने के लिए चले जाओ, सोने के लिए चले जाओ, एग्जाम का दिन आ चुका है। सुबह आपके पास छह सात घंटे होते हैं, सुबह छह बजे से लेकर एक बजे तक। सबसे पहले डेढ़ घंटे के अंदर ICAI के एमसीक्यूज देख लो, अगर टाइम मिले तो, अगर टाइम मिले नहीं तो एमसीक्यूज को आप क्या करो, त्याग कर सकते हो, लेकिन देख लोगे तो अच्छा है। डेढ़ दो घंटे के अंदर जितने एमसीक्यूज देख सकते हो देख लो। ICAI के जो एमसीक्यूज का बुकलेट मैंने अलग से आपको Telegram Channel पे अपलोड किया है, उस पर यूट्यूब पे वीडियो भी बनाया है, बहुत मेहनत करके आप वो भी देख सकते हो। और अब आपको सबसे इंपॉर्टेंट सेशन की तरफ आना है, साढ़े सात बजे से लेकर एक बजे तक, लगभग साढ़े चार घंटे आपको आरटीपीस, पास पेपर और एमटीपीस देखना है। अगर सब समय नहीं मिलता है तो कम से कम आरटीपीस और पास पेपर तो देख लो, और एमटीपीस लेटेस्ट वाले देख लेना, लेटेस्ट वाले एमटीपीस बहुत बढ़िया है। एटलीस्ट मई 2024 का पहला जो एमटीपी है वो बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट ने बनाया है। और जो रिपीटेटिव क्वेश्चन है वो मत देखो एमटीपी में से, और जो रिपीटेटिव नहीं है, जो नए क्वेश्चन है कम से कम वो देख लो, ठीक है। इस तरीके से आपका फुल प्रूफ प्लान बनता है ढाई से तीन दिन के अंदर। डेढ़ दिन के अंदर तो directtax revise करना ऑलमोस्ट इंपॉसिबल हो जाता है, ठीक है। तो आपको ऑडिट का one and half days borrow करना पड़ेगा, आपके पास दूसरा ऑप्शन नहीं। ऑडिट दो, दो दिन, दो, two and half days audit पढ़ो, one and half days income tax पढ़ो, ठीक है। इस तरीके से आपको अपना प्रिपरेशन करना है और आपको अपने आप पे भरोसा रखना है। आप चिल करो, रिलैक्स करो लाइफ में, ठीक है। एक बजे के बाद बुक मत खोलते बैठो, पता चला पौने दो बजे तक बुक ही खोल रहे हो, जब तक एग्जामिनर गाली देकर अंदर नहीं बुला रहा है तब तक अपनी बुक रखने को तैयार नहीं हो। ऐसा मत करो। जो काम आप पिछले छह महीने में नहीं पढ़ पाए वो आप पांच दस मिनट में क्या ही कर लोगे, ठीक है, कुछ नहीं होगा। अब जितना पढ़ा अपने आप पे भरोसा रखो, जितना पढ़ा उस हिसाब से आप पेपर लिख कर आओ, आप अच्छे नंबरों से पास हो जाओगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। रिलैक्स करो, टेंशन मत लो। अब जितने भी टॉपिक्स येलो में है वो सारे मस्ट do topics हैं। जो येलो वाले टॉपिक्स है ये फाइल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। जो येलो वाले टॉपिक्स है वो कम से कम साठ से पैंसठ मार्क्स के लिए एग्जाम में आने वाला है। जब मैं साठ से पैंसठ बोलता हूं तो सौ में से बोलता हूं, इंक्लूडिंग एमसीक्यूज, एमसीक्यूज मिलाकर बोल रहा हूं, ठीक है। मैं सिर्फ डिस्क्रिप्टिव पेपर की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव तो सत्तर मार्क का ही है, सत्तर में से साठ पैंसठ थोड़ी आ जाएगा येलो टॉपिक्स। टोटल सौ में से साठ पैंसठ येलो टॉपिक्स आ जाएंगे आसानी से। तो येलो वाले टॉपिक्स आधी रात को भी अगर कोई आपको थप्पड़ मार के उठाए और बोले कि ये टॉपिक का ये प्रोविजन बता, तो आप लोगों को पता होना चाहिए ये टॉपिक का ये प्रोविजन के अंदर क्या लिखा हुआ है और ये प्रोविजन क्या बोलना चाहता है, ठीक है। तो अपने आप पे भरोसा करिए, नीचे कमेंट करिए, I will pass in this attempt with an exemption. And दो महीने बाद जब रिजल्ट आएगा इधर आकर जरूर देखना, आप लोग जरूर पास होंगे, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। इससे लाइफ में एक सेल्फ कॉन्फिडेंस मिलेगा। So take care all of you, ध्यान रखो सब लोग अपना, बाय, सब लोग अपना ध्यान रखो और पढ़ाई करो और कॉन्फिडेंट रहो, ठीक है, बाय ऑल ऑफ यू।